सद्गुरु की साजीनवा जी, गुरु प्यारी सासंगा जी, बड़े प्रेम और सत्कार से बुली दिननेंका जी, प्यारी प्यारी सासंगा जी, आज का टॉपिक है, सत्संग सेवा सिम्रन थीनों भक्ती के शिर्णार है, प्यारी सासंगा जी, सत्संग सेवा सिम्रन एनर्ज है एक चार्जा है हम जैसे हमारे पास जो मोबाइल है अगर मोबाइल को चार्ज नहीं करते हैं उसके बैट्री को चार्ज नहीं करते हैं तो बैट्री होती है दिश्चार्ज और फिर मोबाइल हमारा होता है इससे चाउफ यानि मोबाइल में एनर्जी नहीं है तो ठीक इसी हमारा जो माइंड है, हमारा जो मन है, इस मन को भी चाहिए इनर्जी, क्योंकि इस संसार में दो परकार की इनर्जी होती है, एक निगेटिव इनर्जी होती है, और एक पॉस्टिव इनर्जी है, तो जब हमारे माइंड में निगेटिव इनर्जी आती है, तो फिर हम डिप्रे पॉज्टिव मेंटल एक्टिटूड होता है हमारा एक साकरापना पूर्जा हमारे मन में आती है तो मन हमारा बहुत होता है पावरफुल तो पॉज्टिव इनर्जा की सत्संग से सत्संग हमारे मन का चार्जर है सत्संग सेवा से मन करते हैं तो हमारा माइंड चार्ज रहता ह और अगम सत्संग सेवा सेमन नहीं करते हैं, तो फिर हमारा मन भी डिस्चार्ज होता है, नर्वस होता है, हतास दिरास उदास जाता है, इसलिए हमें सत्संग सेवा सेमन करते रहना चाहिए, सत्संग सेवा सेमन तिनो भक्ति के श्रिंग आ रहे हैं, भक्ति पुर्ण होती कि कर जब लेते आधार हैं सत्संग करते रहते हैं तो विवेक मन में आता है विवेक आता है तो मन फिर भक्ति में लग जाता है सेवा करते हैं तो मन का मिट जाता आइमान है गया अगर आइमान तो भक्ति हो जाती बलवान है सुम्रण करने से वक्ति को उचाई मिल जाती है मन सुख पाता आत्मा भिनित आनंद मराती है सेवा सत्संग सुम्रण जो भी प्रेम से कहते जाते हैं कई हर देव सदा वकायम भक्ति को रख पाते हैं अगर वक्ति वकायम रखना है सत्संग सेवा, सिम्रन कंपोल सहली है सत्संग सेवा, सिम्रन करने से हमारी भक्ती को उचाए alpha मिल जाती है मन में सूख आता है शांती, संभिक निसपकून आता है और आत्मा को अंद और परामादर की प्राप्ती हो जाती है तो ये बाबा हदेल सीम्माराज न्यू Parlेंस नहीं कंथा रह रहें। सब्सटंग सेवा सेवा हिंटर्मन भक्ति का स्रिंग रह और भक्ति इससी प्रण होती है जर। आप इस नरंकार काहिपने लेते हैं मन करते हैं। तो मन भक्ति में लग जाता है, सेवा सत्संग सिमन फिर करता रहता है, सेवा ने की परूपकार करता रहता है, अच्छे काम करता है, जो हम सेवा करते हैं, तो हमारे मन का इंकार्मेंट जाता है, और बिनम्रता में आ जाते हैं, सेवा हमारे मान को मिटा देती है, मान अजमान स सेवा करने से बाध है और बग्ति को ताकत मिलती है लिए crippled के सवाली हो जाते। जो हम सीमन करते हैं तो मन हमारा नरंखा रभातार के साहर ध्यांट टिक जाता है जुड़ जाताई। और जब नरंकार में नहां टिकता है तो फिर जीवन में तर्की मिलती है, सफलता मिलती है, मुक्ति-मौक्ष मिल जाता है, क्योंकि मुक्ति-मौक्ष की प्राप्ति एक सबसे बड़ा एक्शिवमेंट लाइफ का, तो ये मन को सुखी करने की बात है, जितना जाद हम सत्संग स करते हैं, उतना ही ज़्यादा हमारे जिम्र सुख आता है, लेकिन एक बात और है, बाबाजी और समझाते हैं, हर देवाड़ी में, इसे बात सत्संग सिम्रन से जो कुछ पुन्य कमाता तू, निंदा और नफुन्त में फसकर उससे अधिक कमाता तू, जितना नहीं कमाया उ जा अनन्द उठाएगा, निंदा नफर से गर्मंद रहता दूर दूर है, कई हर्भी प्रभू के पास हो सकता भरपूर है, कि निंदा नफर चुबली से हम बचना पढ़ेगा, हम सत्संग सिम्रन करते हैं, पुन्य कमाते हैं, लेकिन जैसे ही हम किसी की निंदा नफर तो हमें डरना है, किसी की बुराई करने से डरना है, निंदा करने से डरना है, सेवा सत्संग सुम्रन के भी बच्ति सदा अदूरी है, इन तीनों के संगम से ही बच्ति होती पूरी है, निर्चितनिस काम पावना गुर्मत की बुनियाद है, ऐसी सेवा करने वाला बच्त एसास जगे, शद्धा वक्ती प्यार जगे और इस मन में विश्वाज जगे, सुमेर में मन डोबा है तो अनन से वरपूर रहे, चिंताओं से बाधाओं से कोसो कोसो दूर रहे, गुर्मत के सांचे में ठल कर, खुद को सुख पहुचाना है, कई हर दे में सेवा सत्संग सुम चार्ज रहे, माइन नमारा पॉस्ट्व रहेगा, और जब मन शकारातना के पॉस्ट्व है, तो फिर जीवन का जो एक रूट है, एक सही दिसा, लाइफ को सही दिसा मिलती है, हम सही दिसा में चलते हैं, सही डारिशन में चलते हैं, तो हमने वक्ती करते रहना है, दरंकार सब्सक्राइब करना है एक पल भी दरंकार को भूलना नहीं है हग पर इसकी याद में बिताना है इसके एसास में बिताना है सत्संग सेवा सिंवन तीनों भक्ति के श्रिंग आ रहे हैं सत्संगत जी प्यार से बोलिए धन्दंकाच जी